लॉकडाउन में चाट की याद तो आप सभी को ज़रूर आ रही होगी। तो चलिए घर पर ही बनाते हैं। हाय, Kaveer's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए इसी की रेसिपी देखते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे इसके लिए इमली, उसमें डालिए शक्कर, आप गुड़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और पानी डालिए और इसे हम पका देंगे। तो बॉईल होने दीजिए कम से कम दो तीन मिनट, फिर ठंडा करिए। ठंडा होने के बाद मैश करके इसे छान लीजिए। तो ये हमारी इमली की चटनी तैयार हो गई है बनकर। अब हम तैयारी करते हैं आलू की tikki की। तो उबले हुए आलू लिए हैं हमने। इसमें ज़्यादा मसाला हम नहीं डालेंगे, इसमें डालिए सिर्फ स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च और फिर चाट मसाला। इसे अच्छे से मैश कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए और फिर इसकी हम गोली बनाएंगे tikki. तो tikki आप अपने अनुसार बना लीजिए, साइज़ में छोटा बड़ा जैसा भी आपको बनाना है। और फिर इसे हम शैलो फ्राई करेंगे। तो ये बहुत देर तक मैं पकने दीजिए इसे, मीडियम फ्लेम पे या फिर लो फ्लेम पे, medium low to medium flame पे पकने दीजिए तेल में, तवे पे, और पलट कर भी पका लीजिए। और जब तक ये पक रहे हैं हम तैयारी करते हैं मटर की। तो मटर के लिए आप एक पैन लीजिए, उसमें तेल डालिए और तेल गरम हो जाए तो उसमें डालिए जीरा। फिर हम इसमें डालेंगे प्याज, कटे हुए प्याज, उसे भी भुनने दीजिए, अच्छे से पक जाए प्याज तब तक पकाइए। फिर इसमें डालिए टमाटर, कटे हुए टमाटर। टमाटर को भी पक अच्छा गलने तक पकाइए। फिर इसमें डालेंगे हम उबले हुए मटर। तो ये मटर जो है वो सूखे मटर हैं, इसे मैंने पाँच से छः घंटे पहले भिगोए थे पानी में, उसके बाद मैंने प्रेशर कुकर में इसे उबाल लिए हैं। तो ये उबालने के बाद ही मैं इसमें डाल रही हूँ, तो ये कच्चे नहीं डाल रही हूँ, तो उबाल कर ही डालिए इसे। और क्योंकि ये मैंने ज़्यादा सीटी नहीं ली थी तो इसे मैं मैश कर लेती हूँ चम्मच से। तो आप चाहें तो अगर आप इसे एक दो सीटी और ले लीजिए ताकि वो और अच्छे से गल जाए कुकर में ही, तो आपको ज़्यादा देर इसमें पकाना नहीं पड़ेगा। अच्छे से कुकर में पक जाएंगे तो आपको सिर्फ फ्राई करके निकालना पड़ेगा। तो मैं थोड़ा सा पकाऊंगी क्योंकि ये अलग-अलग हैं। तो अब ये पक चुके हैं अच्छे से। अब तैयारी करते हैं जीरा पानी की। तो उसके लिए लिया मैंने पुदीना, पुदीना ले लिया, फिर हरी मिर्च, हरी मिर्च भी आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल लीजिए। फिर डालेंगे इसमें धनिया पत्ती, चाट मसाला, काला नमक और जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर है, इसे डालेंगे। और थोड़ा सा पानी डाल लीजिए ताकि ये अच्छे से पेस्ट बन जाए इसका।
और इसे हम पीस लेंगे। इसके बाद इसमें और पानी मिला लेंगे तो हमारी ये चटनी जो है तैयार हो गई है, जीरा पानी हमारा। अब प्लेट लगाते हैं। इसके लिए इसमें एक tikki रखिए और डालिए मटर। तो अभी ये थोड़ी सी ड्राई लग रहे हैं क्योंकि मैंने इसे थोड़ा सा ज़्यादा देर पकाया था, लेकिन इसमें चटनी डालेंगे तो ये खुद ही गीले हो जाएँगे। तो अब इसमें डालेंगे जीरा पानी, फिर डालिए इसमें इमली का पानी, इमली की चटनी। ये पपड़ी है थोड़ी मेरे पास मैदे की, तो ये मैं डाल रही हूँ। प्याज। इमली की चटनी अगर आप नहीं बना पा रहे, इमली नहीं है तो आप टोमेटो केचप का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर डालिए इसमें अगर कम पड़े तो थोड़ा सा जीरा और चाट मसाला भी डाल सकते हैं और सेव डाल लीजिए। सेव आप मिक्सचर भी डाल सकते हैं, कोई भी जो आपके पास अवेलेबल हो वो डाल लीजिए। थोड़ी चटनी कम लग रही है तो मैं एक्स्ट्रा डाली हूँ और दही। तो घर पर ही हमारी मटर और आलू की tikki की चाट बनकर तैयार हो गई है। इसे मिक्स करके खाइए, बहुत ही टेस्टी है, मज़ा आ जाएगा आपको खाकर। ज़रूर बनाकर देखिए और आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.